बैटल फॉर नंदीग्राम, कौन जीतेगा नंदीग्राम, Mamtabanarji या शुभेंदु अधिकारी? आज महा OpinionPoll लेकर आए हैं नंदीग्राम का। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका एक बार फिर से SN News पर। जी हां दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं नंदीग्राम के OpinionPoll के बारे में। क्या नंदीग्राम में Mamtabanarji सेंधमारी कर पाएगी शुभेंदु अधिकारी के? जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव का प्रचार तो जोरों शोरों पर है, लेकिन सबकी नजर नंदीग्राम पर बनी हुई है। बंगाल के नंदीग्राम में महाचुनाव होने जा रहा है और वहीं भी Mamtabanarji और शुभेंदु अधिकारी के बीच 18 जनवरी को जब बंगाल के मुख्यमंत्री और TMC सुप्रीमो Mamtabanarji ने जब नंदीग्राम विधानसभा चुनाव लड़ने की घोषणा की थी, तो तभी से ही अंदाजा लगाया जा रहा है कि शुभेंदु अधिकारी यहां से BJP के उम्मीदवार होंगे। 6 मार्च को BJP ने शुभेंदु अधिकारी को नंदीग्राम से अपना उम्मीदवार घोषित कर इस पर पक्की मोहर लगा दी। माने यह कि अब नंदीग्राम का महासंग्राम गुरु और चेले के बीच होगा और अभी से ही अटकलें लगाई जा रही हैं कि जीत किसकी होगी, ममता या शुभेंदु अधिकारी की। जी हां दोस्तों, एक एक करके सभी वोटरों के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में। इस वीडियो को अंत तक देखिए, जिससे आपको पता चल जाएगा कि नंदीग्राम में कैसा है ममता या शुभेंदु। नंदीग्राम कोलकाता से सिर्फ 130 किलोमीटर दूर है। नंदीग्राम में चुनाव दूसरे फेज यानी 1 अप्रैल को होगा। 2019 के हिसाब से नंदीग्राम में कुल मतदाता दो लाख छियालीस हजार चार सौ चौंतीस हैं। शुभेंदु अधिकारी 2016 के विधानसभा चुनाव में TMC के टिकट पर चुनाव जीते थे और उन्हें एक लाख चौंतीस हजार छह सौ तेईस वोट मिले थे, यानी सड़सठ फीसदी वोटिंग मिली थी। अब बात कर लेते हैं नंदीग्राम में दूसरा फेज। नंदीग्राम का चुनावी इतिहास को जानना भी इंटरेस्टिंग होगा। नंदीग्राम के पिछले चौदह विधानसभा चुनाव का नतीजा एक रोमांचक चित्र दिखाता है। CPIM नंदीग्राम से उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ उनसत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ बयासी और उन्नीस सौ सत्तासी, उन्नीस सौ इक्यानवे और 2006 के विधानसभा चुनाव जीता है। वहीं जनता पार्टी ने उन्नीस सौ सड़सठ और कांग्रेस ने उन्नीस सौ छियानवे और CPIM ने 2000 में नंदीग्राम से चुनाव जीता है। और उसके बाद नंदीग्राम में Mamtabanarji की पार्टी TMC का खेल शुरू होता है, यानी TMC 2009 और 2011, 2016 का विधानसभा चुनाव जीत रही है। शुभेंदु अधिकारी 2016 में TMC से विधानसभा चुनाव जीते थे। कुल चौदह विधायक विधानसभा चुनावी आंकड़ों के मुताबिक CPIM 8, जनता पार्टी 1, CPIM 1, कांग्रेस खाते में 1, TMC 3 बार नंदीग्राम से चुनाव जीत चुकी है। जी हां दोस्तों, अब बात करते हैं तीसरे फेज की। नंदीग्राम में BJP की स्थिति क्या है? जी हां दोस्तों, BJP की स्थिति क्या है नंदीग्राम में? BJP पिछले दो विधानसभा चुनाव में तीसरे नंबर की पार्टी रही, यानी BJP को 2016 में 10,000 वोट और 2011 में 5,813 वोट से संतोष होना पड़ा। वहीं 2019 के लोकसभा चुनाव में TMC को एक लाख तीस हजार उनसाठ वोट मिले, लेकिन BJP के वोट 10,000 से बढ़कर बासठ हजार दो सौ अड़सठ वोट तक पहुंच गई। CPIM 9,335 पर आ गई, लेकिन अब की बार BJP की स्थिति बदल चुकी है, क्योंकि शुभेंदु अधिकारी BJP में शामिल होकर नंदीग्राम से पार्टी के उम्मीदवार बन चुके हैं। चौथा फेज, जी हां दोस्तों, चौथा फेज कैसा है? अब शुभेंदु अधिकारी के राजनीतिक यात्रा को समझना भी आवश्यक है। शुभेंदु ने अपनी राजनीतिक यात्रा कांग्रेस से शुरू करते हुए उन्नीस सौ पचानवे में कांथी म्युनिसिपल काउंसलर चुनाव से शुरू की। पहली बार 2006 में कांथी से बंगाल विधानसभा चुनाव के लिए चुनाव जीते और उसी साल कांथी म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के चेयरमैन भी बन गए। लेकिन असली राजनीतिक यात्रा शुभेंदु ने शुरू की 2007 में, जब उन्होंने नंदीग्राम से भूमि अधिग्रहण के खिलाफ जंग शुरू कर दी, भूमि अनुच्छेद प्रतिरोधी कमेटी का नेतृत्व किया और उसी नंदीग्राम आंदोलन ने शुभेंदु को बंगाल का एक युवा जुझारू नेता बना दिया और उसी आंदोलन ने लेफ्ट फ्रंट की 34 साल पुरानी सरकार और सत्ता को बंगाल के खाड़ी में उखाड़ फेंका। ममता के करीबी राज्य स्तर पर Mamtabanarji उस आंदोलन का नेतृत्व कर रही थी और उसी दौरान ममता की नजर शुभेंदु पर जा टिकी। उसके बाद शुभेंदु ममता के काफी करीब बन गए और 2011 में उसी आंदोलन ने लेफ्ट फ्रंट को सत्ता से बाहर करते हुए Mamtabanarji की TMC को सत्तासीन कर दिया। उसके बाद शुभेंदु 2009, 2014 लोकसभा चुनाव में TMC से जीते, लेकिन Mamtabanarji को शुभेंदु की जरूरत दिल्ली में नहीं बल्कि बंगाल में थी, इसलिए ममता ने शुभेंदु को 2016 में विधानसभा चुनाव लड़ाकर अपने बंगाली मंत्री मंडल में शामिल कर दिया। हुआ यह कि TMC में Mamtabanarji के बाद दूसरे नंबर पर पार्टी के कद्दावर नेता बन गए और शुभेंदु नंदीग्राम ही नहीं बल्कि पूरे बंगाल के बड़े नेता बन गए। लेकिन एक कहावत है कि अति मीठे संबंध को संभालना बड़ा मुश्किल होता है और वहीं Mamtabanarji और शुभेंदु के बीच कहा जाता है कि दोनों को कटाक्ष के कारण बने ममता के भतीजे अभिषेक और प्रशांत किशोर और इसी कटाक्ष ने शुभेंदु को TMC छोड़ने पर मजबूर कर दिया और अंततः शुभेंदु BJP में शामिल हो गए। आज शुभेंदु BJP में कद्दावर नेता बनने की कोशिश कर रहे हैं। आखिर अंत में नंदीग्राम की लड़ाई बंगाल की बेटी और नंदीग्राम के बेटा के बीच होगा। नंदीग्राम का बेटा शुभेंदु ने कहा कि नंदीग्राम आउटसाइड ममता को नहीं चुनेगी बल्कि अपने बेटे को ही चुनेगी। बल्कि शुभेंदु ने तो दावा ही किया है कि ममता को कम से कम पचास हजार वोटों से।
हारेंगे। शुभेंदु के पिता शिशिर अधिकारी ने भी कहा कि जीत शुभेंदु की ही होगी और ममता ने गलत निर्णय लिया है। कांग्रेस के नेता प्रदीप भट्टाचार्य का भी यही कहना है कि ममता के लिए शुभेंदु को हराना आसान नहीं है। सवाल उठता है कि ऐसी स्थिति में एडवांटेज किसका है, बेटा या बेटी का? इसका इंतजार दो मई को है। देखते हैं कौन जीतता है नंदीग्राम, बेटी ममता या बेटा शुभेंदु। चलते चलते एक बात जरूर कहना चाहता हूं कि अब की बार के बंगाल चुनाव का हेडक्वार्टर कोलकाता नहीं नंदीग्राम है। उम्मीद है जानकारी अपडेट आपको मिल गई होगी। प्लीज दोस्तों अपने वीडियो नीचे के लाल बटन दिया और जिस पर क्लिक कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में एक छोटा सा नन्हा सा बेल आइकन उसको भी दबा दीजिए। Thank you, thank you, thank you दोस्तों।